नमस्कार, आप देख रहे हैं MPTak, आपके साथ मैं हूं अमित तिवारी। अहम मुद्दे को आप तक लाता हूं, पूरी खबर आपको बताता हूं। उपचुनाव की हार के बाद कमलनाथ का यह नया प्रहार है, याद रखिए। शिवराज सिंह चौहान के सामने कमलनाथ ने यह बहुत बड़ा दांव चल दिया है। 2023 में किसी भी सूरत में सत्ता को गंवाना नहीं चाहते हैं कमलनाथ, सत्ता को पाना चाहते हैं। और ये क्या है कार्ड? आदिवासी कार्ड कांग्रेस चल रही है। कैसे चल रही है आपको बता दूं, कमलनाथ भोपाल में सक्रिय हैं, ये आप सबको पता है इन दिनों। और कमलनाथ ने बुलाई आदिवासी विधायकों की बैठक और उस बैठक में बन गया रास्ता कैसे 2023 में देना है बीजेपी को मात। दरअसल मध्य प्रदेश में अगर हम सियासत को समझें तो यहां पर जो है सैंतालीस सीटें ऐसी हैं जो आदिवासी बाहुल्य है, आदिवासी सीटें कही जा सकती है, लेकिन उसमें से बत्तीस सीटों पर आप दो हज़ार अठारह में जब कांग्रेस का वनवास खत्म हुआ था, कांग्रेस ने शानदार तरीके से जीत हासिल की थी बत्तीस सीटों पर जब कमलनाथ मुख्यमंत्री बने थे। अब कांग्रेस ने यह सोचा कि वो बत्तीस सीटें जिसने कांग्रेस को एकदम ग्राफ ऊपर कर दिया था, उसके अलावा टोटल संख्या सैंतालीस है, तो इस पर क्या किया जाए। तो कांग्रेस ने नया तरीका अपनाया है पैड बनाने का। वो ये है कि कांग्रेस आदिवासियों को लेकर आदिवासी डॉक्यूमेंट जारी करने वाली है। इस आदिवासी डॉक्यूमेंट में होगा क्या, कमलनाथ वो तमाम चीजें बता रहे हैं कि इंदिरा गांधी से लेकर राजीव गांधी से लेकर कांग्रेस के कार्यकाल में कमलनाथ के मुख्यमंत्री रहते आदिवासियों के लिए जो कांग्रेस ने सोचा वो किसी ने नहीं सोचा। उसमें वो रूपरेखा ऐसी बनाई जा रही है कि आदिवासियों के बीच संदेश जाए कि कांग्रेस के अलावा किसी ने सोचा नहीं है। दूसरा, आदिवासी विधायकों ने भी कहा कि हम भी इस बात से सहमत हैं इस मीटिंग में कमलनाथ के साथ कि हमें इस डॉक्यूमेंट को लेकर जनता के बीच में जाना है और यह बताना है कि शिवराज सरकार कैसे उलट फैसले कर रही है जो आदिवासी हित में नहीं है। यह बात कांग्रेस समझ रही है आदिवासियों के बीच में पैठ बनाने के लिए, और यही वजह है कि कमलनाथ चल रहे हैं बड़ा दांव और इसके लिए पूरी तैयारी और रूपरेखा कर ली गई है तैयार इस तरीके से कि आदिवासियों की वो सीटें, मैंने आपसे कहा ना कि बत्तीस सीटें कांग्रेस के पास थी, कुल सैंतालीस सीटें हैं मध्य प्रदेश में ऐसी। कमलनाथ बिल्कुल पूरा फोकस करते हुए इस बात के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं कि आदिवासी वोटरों के बीच कांग्रेस की पकड़ 2023 से पहले इतनी मजबूत हो जाए कि कांग्रेस जो है 2023 के चुनाव में इन सैंतालीस में से अधिकांश सीटों पर जीत हासिल कर पाए। यही वजह है कि कमलनाथ ने इसको लेकर बड़ा दांव चला है। कांग्रेस ये भी समझ रही है कि अगर सक्रियता बढ़ा दी गई अभी से इन आदिवासी इलाकों में और इस आदिवासी डॉक्यूमेंट के जरिए संदेश देने में कामयाब हो गए तो वास्तव में कांग्रेस जो है वो 2023 के मिशन में अपना प्रदर्शन अच्छा कर पाएगी। कमलनाथ दरअसल इन दिनों रणनीति जो बना रहे हैं उसमें फोकस्ड रणनीति है। आपने देखा होगा नगर निगम चुनाव को लेकर कमलनाथ अलग रणनीति बना रहे हैं और 2023 में मध्य प्रदेश में होने वाले आम चुनाव को लेकर भी कमलनाथ अलग रणनीति के साथ आगे चल रहे हैं। और बीजेपी को मात देने के लिए कमलनाथ का यह दांव माना जा रहा है कि शायद भारी पड़े, क्योंकि कमलनाथ ने इस आदिवासी दांव के चलते बहुत दूर तक की सोच ली है। जी हां, और यही वजह है कि इस आदिवासी डॉक्यूमेंट को केवल एक डॉक्यूमेंट ना माने आप, एक रणनीति का हिस्सा माने, जिसे देखते हुए कमलनाथ बड़ा दांव चल रहे हैं। आप देखते रहिए MPTak.